नमस्कार दोस्तों, आज का पहला प्रश्न है, किस ब्लड ग्रूप के लोगों का दिमाग बहुत तेज होता है? सही जवाब है, ओ ब्लड ग्रूप के? कशन नमबर दो, किस देश में सबसे अधिक तितलिया पाई जाती है? अगर अभी तक आपने चैनल सबस्क्राइब नहीं किया है, तो सबस्क्राइब जरूर कर ले! सही जवाब है, भारत देश में! कशन नमबर तीन, ऐसा कौन सा जानवर है, जो रात में भी अच्छी तरह से देख सकता है? दोस्तों, आप लाइक करने में बहुत कंजूसी करते हो चलिए, जल्दी से लाइक कर दीजिए! सही जवाब है, तेन दूआ! कशन नमबर चार, भारत का कौन सा राष्ट्रपती बच्पन में अखपार बेजता था? सही जवाब है, दूआक्टर एपीजे अब्दुल कलाम! कशन नमबर पांच, किस देश की सीमाएक 13 देशों से लगती है? दोस्तों, इस मज़ेदार वीडियो के लिए एक लाइक तो बनता है! सही जवाब है, चीन देश की! कशन नमबर चे, एक व्यक्ती कितनी बार राष्ट्रपती बन सकता है? अगर अभी तक आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है, तो सब्सक्राइब जरूर कर ले! सही जवाब है, अनगिनत बार! कशन नमबर साथ, ऐसा कौन सा पक्षी है, जो उर सकता है, लेकिन चल नहीं सकता! दोस्तों, आप लाइक करने में बहुत कंजूसी करते हो चलिए, जल्दी से लाइक कर दीजिए! सही जवाब है, हमिंग बर्ड! कशन नमबर आठ, ऐसा कौन सा जीव है, जो अपनी जीव से अपने काम को साफ कर सकता है? सही जवाब है, जिराफ! कशन नमबर नो, इलाहाबाद का नया नाम क्या है? अगर अभी तक आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है, तो सब्सक्राइब जरूर कर ले! सही जवाब है, प्रयाग राज! कशन नमबर दस, शक्कर की खोज किस देश में हुई है? सही जवाब है, भारत देश में! कशन नमबर ग्यारा, कंप्यूटर के पिता किसे कहा जाता है? दोस्तों, वीडियो अच्छा लगे, तो लाइक जरूर कर देना! सही जवाब है, चार्ल्स बैबेज को! अन्तिम प्रश्न है, महात्मा गांधी की समाधी कहां पर स्थित है? अगर अभी तक आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है, तो सब्सक्राइब जरूर कर ले! सही जवाब है, राजगाट में!